नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं कई अपडेट लेकर आया हूं। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा, अंत तक देखेंगे जितने अपडेट हैं सब लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएंगे। दोस्तों, लाइक करना ना भूलें। जो नए भाई बंधु बहनें हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे, जिससे यह सभी न्यूज़ भाई बहनों को मिल जाए। दोस्तों, जो भी न्यूज़ रहती है रियल और ऑथेंटिक रहती है हमारे द्वारा। और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे सभी लेटेस्ट वीडियो हमारे द्वारा जो मिले आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू कर रहे हैं। UPNHM 2700 plus and 1400 plus post result पूर्णतया बनकर तैयार हो गया है। आप लोगों का रिजल्ट बनकर तैयार हो गया है, जल्द ही आप लोगों को विभाग की साइट पर देखने को मिल जाएगा। और यह रिजल्ट ऐसे बना है कि जिस हिसाब से चाहिए। यह लोग जो लोग कह रहे थे कि धांधली हो रही है और होल्ड करके रखा गया है, सही में होल्ड करके रखा गया है, लेकिन धांधली ऐसी कोई बात नहीं है। बस अप्रूवल के कारण जो है रुका पड़ा था और जल्द ही आप लोगों को आपके साइट पर मिल सकता है। यह जो N H M, U P N H M SAMS की साइट है और आप लोग के जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर भी जो है आप लोगों को मैसेज भी आ जाएगा, जल्द ही आप लोग को मिलने वाला है। और इसके साथ में ANM 9012 POST भर्ती का विज्ञापन जल्द ही जारी, भर्ती UPSSSC आयोग के माध्यम से। क्या क्या क्राइटेरिया है वो सब बहुत अच्छे से सुनिएगा दोस्तों, तभी आपको यह समझ में आएगा। UPSSSC PET exam date इस दिन होगी परीक्षा। पेट के साथ 30,000 पदों पर भर्ती का विज्ञापन भी जारी। पेट से लाखों छात्र हो गए बाहर। 1 लाख पदों पर नई भर्ती, मुख्यमंत्री भर्ती बोर्ड को आदेश। मुख्यमंत्री जी ने भर्ती बोर्ड को आदेश दिया है 1 लाख पदों पर नई भर्ती। तो दोस्तों, वन बाय वन सभी अपडेट मैं क्लियर कर रहा हूं। सबसे पहले मैं आप लोग को बता रहा हूं, पीईटी 27 लाख अभ्यर्थियों ने कराया पंजीकरण। UPSSSC 25 जून तक जमा कर सकेंगे शुल्क व अंतिम रूप से आवेदन 28 जून तक किया जा सकेगा। आवेदन पत्रों में संशोधन, इसमें साफ साफ दिया है, जो भी भाई बहनें UPSSSC PET का जो फॉर्म भर दिए हैं, शुल्क नहीं जमा किए हैं, उनके लिए अंतिम मौका है 25 जून तक। 25 जून तक वह शुल्क जमा करके पूर्णतया फॉर्म को भर दें। और अगर किसी का त्रुटि भी है तो वह 28 जून तक वह त्रुटि सुधार सकते हैं, जैसे नाम पिता के नाम में, माताजी के नाम में, या हाई स्कूल का अनुक्रमांक हुआ या डेट हुआ, यह सब आप जो है 28 जून तक बदल सकते हैं अगर किसी का गलत हुआ है। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो दिसंबर तक नौकरी पक्की है।
एक लाख नौकरी जो मुख्यमंत्री जी के द्वारा घोषणा की गई है सभी विभागों के लिए, वह अगर दिसंबर तक सब कुछ ठीक रहा तो नौकरी ज़रूर मिलेगी। और इसके साथ में दोस्तों देखिए एक चीज़ और निकाला गया है, तीस हज़ार पदों के लिए हो सकती है पहली मुख्य परीक्षा। साफ साफ दिया है इसमें जो पेंडिंग भर्तियां पड़ी हैं तीस हज़ार में, जैसे ANM की पड़ी है भर्ती नौ हज़ार बारह, फार्मासिस्ट की है चार हज़ार और लैब टेक्नीशियन की है, और इसमें और भी पद हैं, तो तीस हज़ार पद पहली मुख्य परीक्षा में रहेंगे। तो दोस्तों जो भाई बहनें फॉर्म को अप्लाई कर दिए हों, शुल्क ना जमा कर पाए हों, किसी कारण बस शुल्क ना जमा हो पाया हो, नेट की समस्या से या साइट नहीं चल रही थी, तो उन लोगों के पास बहुत बड़ा मौका है। वो लोग अभी बाहर नहीं हुए हैं पेट से, वो लोग 25 जून तक शुल्क को जमा कर दें। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के लिए पंजीकरण की प्रक्रिया सोमवार को खत्म हो गई। इसके लिए छब्बीस हजार छब सॉरी छब्बीस लाख पंचानवे हजार पाँच सौ उनतालीस अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया था। तो दोस्तों यह बहुत बड़ी अपडेट है। और कोरोना की तीसरी लहर में लिखित परीक्षा निर्भर है। कोरोना की तीसरी लहर वही आपकी अगस्त सितंबर में आएगी, अनुमान यही लगाया जा रहा है। और देखिए दोस्तों साफ साफ इसमें दिया है, ये अमर उजाला का पेपर है, आज ही का पेपर है, आज के पेपर में दिया है साफ साफ, इसमें भी दिया है। यह प्रयागराज का, इसके पहले मैं दिखाया था, यह लखनऊ का है, इसमें साफ साफ दिया है। देखिए 25 जून तक जमा कर सकेंगे शुल्क व अंतिम रूप से आवेदन, 28 जून तक किया जा सकेगा आवेदन पत्र में संशोधन। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो दिसंबर तक नौकरी तीस हज़ार पदों के लिए हो सकती है पहली मुख्य परीक्षा। तो जो भी भाई बहनें अभी पूर्णतया फॉर्म नहीं भरे हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर दें, भर दें, फीस जमा कर दें, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग में सबसे ज़्यादा पद हैं। UPSSSC के माध्यम से स्वास्थ्य विभाग में ANM के पद आएंगे और आपके फार्मासिस्ट, लैब टेक्नीशियन, अन्य पद जो स्वास्थ्य कर्मी BHW का भी है, बेसिक हेल्थ वर्कर का भी आएगा। दोस्तों बेसिक हेल्थ वर्कर का जो इससे पहले पोस्ट निकली थी उस वही पोस्ट इसमें ऐड करके भी आ सकती है, क्योंकि वह पोस्ट का अभी कुछ पता नहीं चल रहा है, वह कोर्ट में भर्ती चली गई थी। इसके साथ में पीईटी की लिखित परीक्षा अगस्त में संभव, साफ साफ इसमें दिया है दोस्तों। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अगस्त में प्रारंभिक अर्हता परीक्षा करा सकती है। सोमवार को पीईटी के लिए रजिस्ट्रेशन की कार्यवाही पूरी हो गई। 28 लाख से अधिक युवाओं ने रजिस्ट्रेशन कराया। परीक्षा के लिए इसी माह के अंत तक एजेंसियों को चयन होने की उम्मीद है। एजेंसियों का चयन हो गया तो दो माह के भीतर परीक्षा कराई जा सकती है। हालांकि लिखित परीक्षा कोरोना की संभावित तीसरी लहर पर निर्भर करेगी। तीसरी लहर का मतलब ये है, अगर कोरोना की तीसरी लहर आ जाती है तो यह परीक्षा नहीं होगी, नहीं तो यह परीक्षा करा दी जाएगी। दोस्तों, यह बहुत बड़ी अपडेट है। जो भी भाई बहनें मेडिकल से रिलेटेड हैं, जिन्होंने फॉर्म नहीं अप्लाई किया है या फॉर्म अप्लाई किया है तो उनके लिए मौका है। जिन्होंने नहीं अप्लाई किया है तो अब उनके पास कोई मौका नहीं है, क्योंकि कल के वीडियो में मैंने बताया था कि 21 तारीख लास्ट डेट है। तीन दिन से मैं बता रहा था कि जो भी भाई बहनें फॉर्म ना अप्लाई किए हों, फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए और शुल्क जो है 25 जून तक आप जमा कर सकते हैं। तो जो भी भाई बहनें किसी कारणवश शुल्क नहीं जमा किए वह शुल्क जमा कर दें, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग में बहुत बड़ी भर्ती आने वाली है। तीस हज़ार पद तो जल्द ही आपको देखने को मिलेंगे, वो भी कोरोना की तीसरी लहर पर डिपेंड करेगा। अगर भर्ती ठीक ठाक रहा सब कुछ समय तो आपका पीटी अगस्त सितंबर में हो जाएगा। उसके बाद जो है दिसंबर तक एक लाख पद UPSSSC आयोग के माध्यम से भरे जाएंगे। एक लाख पद, यह मुख्यमंत्री जी का आदेश है और सभी बोर्डों को आदेश दे दिए हैं। और कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो समझ नहीं पाए कि पीईटी क्या है। अभी तक बहुत बच्चे नहीं समझ पाए थे, वो फॉर्म ही नहीं भरे हैं। मेरे वीडियो को देखने के बाद बहुत से बच्चों ने कहा, सर ये फॉर्म मैं भर सकता हूँ। कुछ बच्चे जीएनएम वाले भी पूछ रहे थे। देखिए दोस्तों, सरकार पर डिपेंड करती है कौन सी सरकार कब कौन सा नियम लगा दे। अगर आप बीएससी नर्सिंग किए हैं, पोस्ट बीएससी हैं, जीएनएम किए हैं, ANM किए हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, आप हायर एजुकेशन डालकर पीईटी का फॉर्म अप्लाई कर सकते थे। लेकिन अब आप लोगों के पास मौका बहुत कम है, ना के बराबर है। जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया है बस वही लोग अब यह फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब वह मौका चूक गया है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जैसे ही अगली अपडेट कोई निकल कर आती है मैं अपने वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा। और आप लोग एकदम घबराइए मत, आप लोगों का रिजल्ट बनकर तैयार है। UPNHM 2700 प्लस और 1400 प्लस पोस्ट रिजल्ट एकदम बनकर तैयार है। वह जल्द ही आप लोगों को आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मैसेज के द्वारा सूचित कर दिया जाएगा। यह विभाग की तरफ से सूचना मिली है। और दोस्तों जो भी भाई बहनें नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि जो भी वीडियो रहता है मेरे द्वारा रियल और ऑथेंटिक रहता है और लेटेस्ट वीडियो रहता है, जिसे उन लोगों को मिलने में आसानी हो और आप लोग अफवाहों से एकदम परेशान ना हो। रिजल्ट आपको जल्दी ही मिल जाएगा। और जो भी भाई बहनें ANM 9012 post के लिए इंतज़ार कर रहे हैं उनके लिए भी खुशखबरी है, जल्द ही वह भी विज्ञापन जारी होने वाला है। जो भी भाई ने भाई बहनें पीईटी का फॉर्म अप्लाई किए हैं वही भाई बहन ANM 9012 post, फार्मासिस्ट के 4000 पोस्ट, यह सब अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जैसे ही अगली अपडेट कोई निकल कर आती है मैं अपने वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, जो भी न्यूज़ रहती है रियल और ऑथेंटिक रहती है। सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।